गुद मॉनिंग तो वन एड़ तुड़े विल स्टाट दी थर्ड लेक्चर ओन एथिक्स आपड़े पेला बे लेक्चर स्टेडी करी लिधा छे जह मां आपड़े एथिक्स नी बेसिक टर्मिनोलोजी स्टेडी करी हती आजनो टोपिक छे एमोशनल इंटेलिजन्स वेल्यू अन एटिट्यूड आ त्रण पर GPSC वारमवार क्वेस्चन पुष्टू रेत हुए छे आँ अमारी डीटेल्स चे के तमारी तमें अमारी टेलीग्राम चेनल GPSC Guidance 91 सब्स्क्राइब करी शको चो अमारी वेबसाइट चे GPSC Guidance.com लेट्स स्टार्ट ता लेक्चर Emotional Intelligence What is Emotional Intelligence? कि तमें जारे Under Pressure होए, कि तमें कोई दुबिधामा होए, कोई धर्मसंकटमा होए, क्यां सल्वाना होए और तमें तमें तमारा Emotions अथवा कि तमारी लागणी पर तमारो केटलो कंट्रोल छे इबतावती वस्तुने केवा Emotional Intelligence तमें IQ तो साम्पूरी वसे Intelligence Quotient, के केटलों इंटेलिजन्ट छे वेक्ती एवी दिते EQ पन आवे छे Emotional Quotient, के इए Emotional Intelligence केटली हाई छे Emotional Intelligence ने लगता सवालोना कीवर्ड्स SMES Social Awareness, के एना मां सोसाइटी प्रतियनी Awareness केटली छे Motivation पोता ने और भीजा ने केवी दिते Motivate करे छे कोई एक्जाम मां फेल थाई तो इह हारी जाई छे के सू भीजा ने हिम्मत आपे छे के ने इवस्तुने केवाई Motivation एना पछी Empathy Empathy is next level of sympathy Sympathy एटला साहनू पूती तम्हें सामेवाड़े व्यक्ति सू फील करे छे ए जानो छो इने केवाई sympathy पड़ Empathy एना थी एक स्टेप आगडवते के तम्हें feel करो छो जे सामेवाड़ो feel करे Empathy is feeling what the other person feel के जारे सामेवाड़ी व्यक्ति जे feel करे छे इने एने empathy केवाई Last is social skills के तम्हें समाज मां केवी दिते भाद करो छो लोकों साथे केम उठो चो बेसो छो तो emotional intelligence ने लगता basic questions मां तम्हें social awareness, motivation, empathy और social skills चेवा keywords यूज करी छो तम्हें आने लगता example पन आपी छो जो emotional intelligence नी ability के एनी assessment करवा नी होए तो एना keywords चे PA URP परसीव, analyze, assist, understand, reflect, and promote परसीव एटले जोवू के एने सरखी रिते तम्हें जोवो छो के सू करे छे सू वस्तू छे पची एने analyze करो क्या वस्तू सारी छे के खराब छे एना थी positive effects सूँ आविया छे एना थी negative effects सूँ आविया छे तेन assist assist एटले मदद करवी के कोई वस्तूने तम्हें जानो छो पची एने समझो छो पची वस्तूने तम्हें असिस्टन्स आपो छो त्यार पची एने understand करो पची reflect एटले एनू चिंतन करवानू पची प्रमोट करो के कोई व्यक्ति कोई आइडियोलोजी ने प्रमोट करता होए के पई capitalism is a good ideology के communism is a good ideology तो तम्हें सिधे सिधू प्रमोट ना करो इट इस एक्सपेक्टेड के कोई जिपी एसी नो एस्पिरेंट होए तो एनामा analytical thinking होवी जोई है तो जारे emotional intelligence नी वात आवे तो तम्हें कोई ideology विशे वात करता होए तो पेला तमारे एने परसीव करवी पड़े समझो ideology के वासु मांगे छे पची एने analyze करो understand करो एना उपर reflect करो और पची तम्हें ये ideology ने प तो एना तमारों keywords आव से C3IL आजे बदा short mnemonics छे SMES, PA, URP, C3IL आ तमने याद राखवा मां मदद रे एना माटे में बना विया चे के तम्हें कोई exam मां आपता होए तो ethics is a very boring subject for some people पर आ content is expected के लोकों ने आठलू तो आवर्थू जोई है और ethics ने लगता questions मां आठला keywords तम्हें नाखो, then you can fetch more marks तो emotional intelligence ना use ना कोई question आवे, तो एमा तम्हें पेला communication करी शको, के कोई सारी emotional intelligence वाड़ी व्यक्ती होए, ये communicate बहु फ्लूएंटली खरी सकतू होए घणा candidates ने इंटर्वीव मां एवो इशू आवतो होए, के इंटर्वीवारे जे सवाल पुछो चे, येमने खबर होए, येनो आंसर पन येमने खबर होए, बटी communicate प्रोपरली ना करी सकता होए एवा लोकों ने emotional intelligence help करतू होई शे second is conflict resolution, के कोई ए व्यक्ती छे, एनो एक विचारधारा छे के आ वस्तु सारी छे, बी व्यक्ती एवु के छे के ना आ वस्तु सारी नथी, तो इवे वचे conflict उद्भवे, तो जहरी emotional intelligent व्यक्ती हसे, इक conflict बहु अर्ली स्टेज मां resolve करी देशे, अथवा conflict थवाज नहीं दे third is catalyst to change, तमारे कोई reform लावो छे, के तम्हें सुकाम deputy collector बनुछे, सुकाम मामलत्दार बनुछे, तो तमारे कोई change लावो छे, तो इचेंज लावा माटे पन emotional intelligence is a very must of prerequisite third is influence, तमारे कोई वस्तु करवा के कोई वस्तु ना करवा माटे जो प्रेना आपी होए के तमारे एमने influence करवा होए, तो इना माटे पन तमारे emotional intelligence होई घटे, and finally leadership, एटले के नेतरूत्व, तो emotional intelligence ने लगता सवालो मा, तमें आज आपने keywords अत्यारे तमें screen पर जोई देया छो, आ बदा keywords नो तमें तमारा answer मा यूस करी शको छो next is attitude, what is attitude? तो attitude एटले के persistent tendency to think, feel and act in a particular manner persistent is a keyword here, persistent एटले के लगातार इव्यक्ति आज रीते भीहेव करसे, एई विचार से पन आज रीते, feel पन आज रीते करसे, और कारिय पन आज रीते करसे, एव नहीं के आजे इव्यक्ति बहु उदार थाई गयो छे ने लोकोंने 500-500 रूपिया भीख मा आपे छे, और काल सवा आजे कंजूसाई करें, ना, that is not attitude, attitude एटले एक पर्जिस्टन टेंडेंसी छे, कि आजे कंजूस चे तो काले कंजूसाच रेशे, एना पछी एनु अपने अपने अलग-अलग attitude नी theory study करी, तो पेलू model आवे ABC model, ABC model एटले affection औने cognition, आ बे आपनु बहेवियार डीतेर्माइन क कि यह केटलू think करेशे, यह मानस केटलू feel करेशे औने केटलू think करेशे, आ बेना balanced mind उपर थी, एनु बहेवियार डीतेर्माइन थतू होई छे, कि यह कई दीते think करेशे औने कई दीते feel करेशे, त्यार पछी next year इचे पावलोव क्लासिकल कंडिशनिंग, आपने बताये स्क पावलोव एक बेल वगार तो, और बेल वगाईडा पछी आलोकोने जम्वानु सामे मुकी देतो, जेवु जम्वानु सामे आवे, एटले डोग्स सलाइवेटेग, कि एमना जीब माँ पाणी आवी जत्तो तू, पछी पावलोवे आऊ पंदर दीवस कर्यू, सोडमा बेल वागे, त्यारे तमारू जम्वानु आव से, एवु लोग डोग्स ना मघजमा आतू, भले जम्वानु त्यारे हतू पणने, तो पन डोग्स सलाइवेटेड, तो आरी ते जारे तम्हें एटिचूड नूँ कंडिशनिंग करो, तो एन्ने क्लासिकल कंडिशनिंग के तो तम्हें एन्ने रिवोर्ड आपो, कि कोई बाड़क होमवर्क करे छे, तो तम्हें एन्ने इदिव से चोकलेट आपो, एटले एन्ने खवर पड़े कि आ सारी वेल्यू छे, और आने तमारे वारम बार रिपीट कर सो, तो तमने बेनिफीट मढ़ से, तो आ प्रकार ना पॉजिटिव रिइन्फोर्समेंट के वाई, कोई बाड़क आग थी रमतु है, तो एक वारी दाजी जाए, तो एन्ने खवर पड़ी जाए कि आनी नजीक नथी जवानू, तो एन्ना मगज मा एक नेगेटिव रिइन्फोर्समेंट आवे, तो आप रकारे जे दूर रेव इन्फोर्समेंट ने शेप करतू होई छे, लास्ट थेयरी इस मोड मोडल, मोड थेयरी एवू के छे कोई व्यक्ति नो सक्सेस इना मोटिवेशन अन्ने ओपर्चुनिटी ने आधारित होई छे, कि इव्यक्ति केकलू मोटिवेटेट छे, इन्ने करवानू मन थाई छे के अन्ने ओपर्चुनिटी, इन्ने तौक मडे छे के ने, तमने गम्मे एटला केपेबल होई, जीपीएसी जो बेजारी एग्जाम लेज ने, तो तमने कई रिता क्लियर कर सो, एटला ओपर्चुनिटी पन एक फेक्टर होई छे सक्सेस नी अन्दर, तो आर इते जह बेसिक अन्दर, जीपीएसी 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 पुछी ना थी और पुछ्वाना चांस पन ओछा चे बट एक एक अनलीटिकल माइंडसेट धरावता व्यक्ति ने आटली आइडियोलोजी खबर होई जो ये, जेनो तमने कोई एसे मा फोडर पोईंट तरीके कोई व्यक्ति के कोई थियरीज नी चर्चा थाए, so that's why it's important to study the basics first. Next, आपने political attitude study करी. तमें न्यूस्पेपर माँ वाजता हाँ सो के spectrum ideology छे, के पची leftist ideology छे, के कोई एम केता होए के RSS is right-wing ideology, तो आब अधी वस्तू छे सूं, left सूं छे, right सूं छे, center सूं छे, political attitude सूं छे, नक्सलिजम सूं छे, तो एना माटे तमारे political attitudes नी खबर होई जोई है. तो basically, एक तमें एक सिधी लाइन ड्रो करो, और इी लाइन माँ, जे सूथी left माँ होए, एने केवाई extreme left, तो जे extreme left वाड़ी ideology छे, इछे, कोम्यूनिजम अथुआ नक्सलिजम, तो थोड़ू ओछू left माँ जाओ, तो सोशियालिजम, सोशियालिजम थी एकदम वदू left आओ तो एक दम लिब्रलिजम, के जे सेंटर थी थोड़ा क नजीक छे, वच्चे आवे ही political center, political center एटले एनी कोई specific ideology न थी, ना तो leftist छे, ना तो rightist छे, एनने ना तो capitalism माँ इंट्रेस्ट छे, ना तो communism माँ छे, थोड़ा क राइट जाओ, तो moderate राइट इले कंजर्वेटिजम, जे conservative party होए, के जे लोगोंने change बहुत ना गमत होए, ये लोगों moderate राइट के वाई, जेन थोड़ा वधू राइट चाव, अने extreme राइट माँ फासिजम अने नाजी आवे, के जे Hitler अने Benito Mussoloni नी पार्टी हती, ये extreme राइट माँ आवे, तो we can see के extreme right अने extreme left आप बनने नी tendency को वाईलेंट होए, कोम्मिनिजम होए, के नक्सलिजम होए, के फासिसम होए, at the end of the day, these are violent ideologies, जेहारे तम्हें थोड़ा moderate माँ आओ, अने एकदम सेंटर नी तरफ वधू आवता जाओ, that is liberal and conservatist ideology, तो आर इतना तम्हें जे हवे newspaper वांस्ता होए, अने कोई ideology नू के spectrum वी से थाए, तो हवे तमने थोड़ोख वधार क्लियर आइडिया हसे एवू मने लागे छे, next is hierarchical model, के attitude बने के भी रिते, के कोई ideology छे, के कोई विचारधारा छे, तो विचारधारा नो जन्मक के भी रिते थाए, तो एना माटने साउथी पेलो पोइंट होए, एक specific opinion, के हुँ ए एक specific opinion बईनो, के बई आ वस्तु सारी छे, पच एक habitual opinion बनतो होए, त्यारे specific opinion नुँ भारमवार पुन्रा वर्तन थाए, त्यारे इस specific opinion habitual opinion बनी जतो होए, छे, habitual opinion धिमे धिमे आपरो attitude बनी जतो होए, और attitude लांबा गाडाये इ व्यक्ति नी ideology बनी जती होए, छे, के मारो specific opinion छ के capitalist economy will be good for Indian government, पची धिमे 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 हुँ धा Hindu अने Indian Express मा capitalist लोको ना एडिटोरियल वादतो थाओ, मने यवा reports मडे के हा capitalist economy is good, तो ही मारो habitual opinion बनी जतो होए, के हुँ वारमवार friend circle साथे चर्चा मा के कोई ग्रूप डिस्केशन मा एव केतो होए, के हा capitalism is good, पची धिमे धिम is good for the society, and धिमे धिमे एक आइडियोलोजी जन्मे capitalism, और जारे आउ मारी जवा हजारोनी संखिया मा व्यक्तियों एक एक एटिट्यूड ने सपोर्ट करता होए, then it becomes an ideology, के आँ आइडियोलोजी आवी रिते बने, आइडियोलोजी नो जन्मे एक स्पेसिफिक ओपिनियन थी स्पेसिफिक ओपिनियन धीमे धीमे एक आटिट्यूड बने, एक आटिट्यूड ट्रांस्फॉर्म्स इन्टू आइडियोलोजी नेक्स्ट मोडल इस सोश्यल क्लिवेज मोडल, के सोसाइटी मां अलग-अलग ग्रूप्स होए, कास्ट बेस्ट, कम्यूनिटी बेस्ट, जेंडर बेस्ट, ओक्यूपेशन बेस्ट, जरूरी न थी के अलग-अलग ग्रूप्स हमेशा कॉन्फ्लिक्ट करे, पन सोश्यल क्लि तो इस वूसाइटी डिवाइड थती होई छे तो आपड़े ऐस एटले स्टेडि करी छी के फ्यूचर माँ अपड़े एक डेपूटी कलेक्टर के कलेक्टर थ्या होई तो वी के न प्रिवेंट सज तिंग्स कि आपड़े सोसाइटी माँ डिवीजन ना थाू जोए जरूरी भीज न थी के बे ग्रूपस अलग-अलग आइडियोलोजी धरावे खे तो यहमेशा कॉंफिलिक्त तर्ज कर से जो थेट आइट थेक्ड मॉडल इस काल सोशल क्लिवेज मोडल लास्ट मोडल इस फ्रीजिंग हाइपोथेसिस फ्रीजिंग हाइपोथेसिस एवू के छे के सोसाइटी मा एट पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम जे सिस्टम इन प्लेस हसे एने चेंज करवी बहुँ डिफिकल्ट हासे एक प्रकारे यी फ्रीज थाई जती होई छे जेम के बिफोर 1970s कोई पन पोलिटिकल पाटी नो सिंगल पॉइंट एजंडा हातो रोटी कपडा मकान एल्ले इलोको ने रोटी कपडा मकान सीवाई कोई बिजी वाद उपर डिबेट करवी इट वोज इंपोसिबल के पोलिटिकल स्कोप माद नो थू के बे पोलिटिकल प एक सोसाइटी मां एक पर्टिकुलर विचारधारा जारे फ्रीज थाई जाए छे त्यारे इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट टू रेज न्यू इश्यूस आ वस्तुने फ्रीजिंग हाइपोथेसिस केवा मां आवे छे लास्ट टोपिक ऑफ दे इस वेल्ऍधयूस अर व्रत्वी वेल्ःुँस प्रीजिंग हे प्रीजिंगीत प्रेंद लेल्वा जो न्यूने कल्शतों न्यूने वेलिजिंग सुग होए कि सोसाइटी ने केवु बनुवूँ छे सोसाइटी ना एम्ज अनने बिलीफ छे कि सुन सोसाइटी ने मौटिवेट करे छे इबतीज वस्तू वेल्यू होय अनने या वेल्यू सिस्टम आवे क्यां थी तो चार में सोर्स चे पेलू मधर मां ए सवती पेलो शिक्षक होई छे मदर एक बाड़क ने वेल्यूज आपता होई छे सेकेंड इस फेमिली बाड़क जयारे नानू होई त्यारे इनामा कोग्निटीव एबिलीटी एटली बथी ना होई बाड़क इसे जे तमाय फेमिली करो छो बेही मदर फादर जो आखो दीवस मोबाइल मचड़ता हासे तो बाड़क मोटू थे ने वुक्स नहीं एक लिवाँ चे बाड़क पन मोबाइल मचड़ से तो मदर, फेमिली और पच्छी स्कूल स्कूल विल टीच हिम वाट इस राइट और रॉंग के स्कूल मा गया पच्छी एने टीचर बिलीफ कर से के हाँ ओनेस्टी इस गूड कॉपी ना करू जो ये आम ना कराए साचू बोलाए आप बधी वेल्यू स्कूल इंस्टिल कर से and final, final inculcation of values will happen at the society stage के इस जॉब मा जाये त्यारे work सूँचे, society सूँचे समाज सूं behave करे चे समाज कोने desirable गने चे, समाज कोने undesirable गने चे Zimbabwe na president एक बहु सारी वात कही हती के how can we instill good values when we are surrounded by rich criminals and poor educated people जे सोसाइटी मां क्रिमिनल्स रीच होए औने एजुकेटर परसंद पूर होए एमां तमें एजुकेशन नी वेल्यू कई दिते इंस्टिल करी सक्षो तो आएक विचारवाल आएक प्रस्ण चे के आवी दिते आपड़ी सोसाइटी मां जरूरी न थी के बाड़क हमेशा खाली मदर औने फैमली औने स्कूल पासेशिज वेल्यू सीखे बाड़क सोसाइटी पासेब पांड सीखतू होई छे के सोसाइटी कोने डिजाइरेबल गन सोसाइटी जर्वस्तूनी कदर करती होई छे तो बाड़क ने के अथवा कोई परसंने मदर फैमली स्कूल औने सोसाइटी पासेथी वेल्यूस मड़ती होई छे आपड़े वेल्यू सिस्टम विशे आगर डिप मां बिजा टोपिक्स मां स्टेडी कर्शू नेक्स लेक्चर फॉर्डर पॉइंट तरीके सेमा पन यूस था ही जती होई छे तो फॉर थैट जो तमने वीडियो गमियो होए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर जो तो बी आल फोर तोड़ेस लेक्चर थैंक यू एन हव गूद दे